हे गाइस, मैं हूं सलमान शाह और मेरी YouTube चैनल tech explorers में आपका स्वागत है। गाइस, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि pnb one application में रजिस्ट्रेशन कैसे होता है। लेकिन पहले एक बात बता दूं कि pnb one application team ने सिम बाइंडिंग फीचर को इंट्रोड्यूस किया है। इसका मतलब है कि आप pnb one के मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल या इसमें रजिस्ट्रेशन तभी कर पाएंगे जब आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक है आपके फोन में लगा हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्ले स्टोर से pnb one application को इंस्टॉल करें। एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करें। गाइस, जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएगी। सो आप यहाँ पर व्हाइल यूजिंग द ऐप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद सब जगह अलाउ पर क्लिक कर देंगे। सारी परमिशन अलाउ करते ही यहाँ पर आपको प्रोसीड टू लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको न्यू यूजर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। न्यू यूजर पर क्लिक करते ही आपके सामने रजिस्ट्रेशन मेथड का ऑप्शन शो हो जाएगा। गाइस, यहाँ पर आप pnb one application में तीन तरीके से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। फर्स्ट अपने डेबिट कार्ड से, सेकंड अपने अकाउंट डिटेल से एंड थर्ड अपने आधार कार्ड से। बट इस वीडियो में मैं आपको फर्स्ट ऑप्शन यानी कि अपने डेबिट कार्ड के थ्रू pnb one application में रजिस्ट्रेशन करके दिखाने वाला हूं। सो सिंपल से आप रजिस्ट्रेशन विद डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स शो हो जाएगी, जिसको रीड करके यहाँ ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उसमें आपको अपना अकाउंट नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, first mobile banking services, second mobile and internet banking services. Guys, अगर आप फर्स्ट वाले ऑप्शन यानी कि मोबाइल बैंकिंग सर्विसेज वाले ऑप्शन को चूज करते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ मोबाइल बैंकिंग का मजा ले सकते हैं। और अगर आप सेकंड वाले ऑप्शन यानी कि mobile and internet banking services वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो आप मोबाइल बैंकिंग के साथ साथ इंटरनेट बैंकिंग का भी मजा ले सकते हैं। बट चूंकि मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मोबाइल बैंकिंग का मजा लेना चाहता हूँ, इसलिए मैं मोबाइल बैंकिंग सर्विसेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, first view only and second view and transaction. तो अगर आप pnb one application के सारे फीचर्स का मजा लेना चाहते हो तो आप यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन यानी कि व्यू एंड ट्रांजेक्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आप यहाँ पर टाइप करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। आपको यहाँ पर अपने एटीएम कार्ड की डिटेल्स को फिलअप करना होगा। सो सिंपल सा आप यहाँ पर अपने एटीएम कार्ड का नंबर टाइप करेंगे और यहाँ पर अपने एटीएम कार्ड का पिन टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, जहां आपको अपना password क्रिएट करना होगा। गाइस, यहाँ पर आपको तीन तरह के password क्रिएट करने होंगे। सबसे पहला है साइनिंग password, उसके बाद है transaction password और उसके बाद है न्यू TPIN। तो सबसे पहले हम साइनिंग password को सेट कर लेते हैं। साइनिंग password आप कुछ इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। आपका password स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, जिसमें capital letters, small letters, special characters, और नंबर्स का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। साथ ही password आठ कैरेक्टर का होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर एक डेमो दे रखा है, सो आप उसको देखकर अपने password को क्रिएट करके यहाँ पर टाइप कर देंगे। गाइज यहाँ पर आपने जो भी साइनिंग password टाइप किया है वही password आप यहाँ पर फिर से टाइप कर देंगे। उसके बाद है transaction password. Transaction password का format साइनिंग password के जैसा ही है। फॉर एग्जाम्पल मैंने इसका भी यहाँ पर डेमो दे रखा है, सो आप उसको देखकर अपने password को क्रिएट करके यहाँ पर टाइप कर देंगे। गाइज यहाँ पर आपने जो भी transaction password टाइप किया है वही password आप यहाँ पर फिर से टाइप कर देंगे। उसके बाद है न्यू TPIN. आप यहाँ पर अपनी पसंद के कोई भी चार नंबर टाइप कर सकते हैं, बट याद रहे कि आप यहाँ पर जो भी नंबर टाइप करोगे वो आपको याद रखना होगा। आपने यहाँ पर जो भी नंबर टाइप किया है वही नंबर फिर से आप यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके सामने सक्सेस का मैसेज शो हो जाएगा। साथ ही साथ आपका user id भी यहाँ पर शो हो जाएगा। सो आप यहाँ पर इस user id को कॉपी कर लेंगे या इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लेंगे। उसके बाद सिंपल सा आप यहाँ पर नीचे साइनिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। साइनिंग पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पर आपको प्रोसीड टू लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने user id का ऑप्शन दिखाई देगा। आपने पीछे जो user id कॉपी किया था वो आप यहाँ पर पेस्ट करके साइनिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। साइनिंग पर क्लिक करते ही आपके सामने सिम वेरिफिकेशन का पेज शो हो जाएगा। गाइस यहाँ पर आपको अपने बैंक से लिंकेड मोबाइल नंबर वाले सिम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा और उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी आप यहाँ पर टाइप करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपके सामने सेट mpin का पेज शो हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक न्यू mpin क्रिएट करना होगा। गाइज आप इस एप्लीकेशन को दो तरीके से ओपन कर सकते हैं। फर्स्ट user id और password से, सेकंड mpin से। तो उसके लिए आप यहाँ पर अपने पसंद के चार अंक का mpin क्रिएट करें। उसके बाद नीचे सेम mpin को री एंटर करें और नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके सामने mpin सेट सक्सेसफुली का मैसेज शो हो जाएगा। सिंपल सा आप यहाँ पर नीचे साइनिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। साइनिंग पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पर आपका नाम शो होगा और यहाँ पर आपको mpin का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपने पीछे जो mpin क्रिएट किया था वो आप यहाँ पर टाइप कर देंगे। mpin टाइप करते ही आप pnb one application में लॉगिन हो जाओगे। गाइस यहाँ पर pnb one application में बैंकिंग के बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जिसकी मदद से आप अपने बैंकिंग के सारे काम खुद ही अपने मोबाइल फोन से कर सकते हैं, जैसे कि एटीएम कार्ड अप्लाई करना, चेकबुक अप्लाई करना, अपने स्टेटमेंट को डाउनलोड करना, ये सारी चीजें आप अपने मोबाइल से घर बैठे कर सकते हैं। वैसे मैं नेक्स्ट वीडियो में इस एप्लीकेशन के सारे फीचर्स और उसको यूज करने का तरीका बता दूंगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ओके, तो गाइज आज के इस वीडियो में आपने सीखा कि pnb one application में रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बैंकिंग के रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।